नमस्कार, आप सुन रहे हैं The Bollywood Radio और मैं हूं आपके साथ आकाश। दोस्तों, आज के इस पॉडकास्ट में बात होगी राजेश खन्ना और गुलजार साहब की, और बात करेंगे उस दौर की जब दोनों साथ में हो तो सकते थे लेकिन हुए नहीं। कभी आपने सोचा है कि उस दौर के सबसे सेंसिटिव और रोमांटिक गीतकार गुलजार साहब और सबसे रोमांटिक एक्टर राजेश खन्ना ने कभी साथ में काम क्यों नहीं किया, जबकि उस दौर में कर सकते थे। ढेरों ऐसी फिल्में थीं जिसमें गुलजार साहब राजेश खन्ना को ले सकते थे या राजेश खन्ना गुलजार साहब के साथ काम कर सकते थे। हालांकि उस दौर में राजेश खन्ना ने एक से बढ़कर एक सुपर डुपर हिट फिल्में दी, सुपरस्टार का तमगा हासिल किया, बड़े बड़े डायरेक्टर के साथ काम किया, शक्ति सामंता और ऋषिकेश मुखर्जी, राज खोसला। लेकिन उस दौर में गुलजार साहब बहुत बेहतरीन फिल्में बना रहे थे, बहुत अच्छा लिख रहे थे, लेकिन राजेश खन्ना के साथ ये जोड़ी कभी जमी क्यों नहीं या कभी बनी क्यों नहीं, ये बड़ा दिलचस्प है। हालांकि ऋषिकेश मुखर्जी की कई फिल्में गुलजार साहब ने उसमें पटकथा लेखन का काम किया और कई फिल्मों के गीत भी लिखे। गुलजार राजेश खन्ना से पहले फिल्म इंडस्ट्री में इस्टेब्लिश थे, बाद में राजेश खन्ना ने अपनी जगह बनाई। और जब तक गुलजार साहब ने डायरेक्शन के क्षेत्र में अपने पैर जमा लिए थे तब भी राजेश खन्ना चमक रहे थे। बावजूद इसके राजेश खन्ना कभी गुलजार साहब के साथ वो जुगलबंदी नहीं बना पाए, वो जोड़ी नहीं बना पाए जो बाकी लोगों के साथ में थी। और इसके पीछे का जो किस्सा है वो बड़ा दिलचस्प है। राजेश खन्ना बॉलीवुड का पहला सुपरस्टार जिन्हें जितनी पॉपुलैरिटी, जितना प्यार मिला, कहते हैं आज तक किसी स्टार को नहीं मिला। हम कई पॉडकास्ट में इस बात को दोहरा चुके हैं और आप सभी जानते हैं। कोई सबूत भी नहीं है कि कोई दूसरा एक्टर उसके बाद आकर कहे कि हाँ मैं राजेश खन्ना से बड़ा स्टार हूं। इस लिहाज से चूंकि आंकड़े मेरे पास हैं, आंकड़ों की जब हम बात करते हैं तो फिर ये होता है कि तीन साल में back to back पंद्रह सुपर डुपर हिट फिल्में राजेश खन्ना के बाद किसी ने नहीं दी। राजेश खन्ना जिसके पीछे लड़कियां दीवानी थीं, जिसकी हर फिल्म सफलता की गारंटी हुआ करती थी। राजेश खन्ना जब गाते थे तो लोग उनके साथ गाने लगते थे। जब वो पर्दे पर रोमांस करते तो उनके साथ ऑडियंस भी रोमांस में डूब जाती थी। उस दौर के जो लोग हैं वो आज भी यही बताते हैं। अगर आप में से कोई लोग हो तो आप मुझे करेक्ट करिएगा।
जब पर्दे पर वो रोते राजेश खन्ना तो पूरा हॉल उनके साथ रोता था। सुपरस्टार के सिंहासन पर राजेश खन्ना भले ही कम समय के लिए रहे, लेकिन आज भी कहा जाता है कि राजेश खन्ना जितनी लोकप्रियता किसी और स्टार को न तो मिली, अब भगवान जाने आगे मिलेगी भी या नहीं। खासकर लड़कियां उनकी दीवानी थीं। रोजाना उनके घर पर फैंस के लेटर आते। उस दौर में चूंकि WhatsApp, Facebook, social media, Twitter ये सब तो था नहीं। उनकी फोटो से कई लड़कियों ने शादी कर ली, इस तरह की खबरें भी आया करती थीं। तो कईयों ने अपने हाथ पर राजेश खन्ना नाम का गोदना गुदवाया था। उन दिनों टैटू तो होता नहीं था, लेकिन गोदना बनता था। और कहते हैं कि लड़कियां राजेश खन्ना का फोटो तकिए के नीचे रखकर सोती थीं। किसी स्टूडियो या किसी प्रोड्यूसर के ऑफिस के बाहर राजेश खन्ना की सफेद रंग की कार रुकती थी तो लिपस्टिक के निशान से वो सफेद रंग की कार गुलाबी हो जाया करती थी। मतलब फर्ज कीजिए किस तरीके का वो दौर था। और अगर आज के लोगों को बताओ तो यकीन नहीं करते कि ऐसा भी कोई दौर हो सकता है, इतनी भी कोई दीवानी दीवानगी हो सकती है, ऐसा भी कोई दीवानापन हो सकता है। आज भी तो स्टार्स आते हैं, लेकिन साहब वो दीवानापन था और इसके दस्तावेज मौजूद हैं। उस दौर के लोग जिनकी आंखों के सामने ये सब हुआ है, उनकी जुबानी हम उस दौर को जीते हैं, देखते हैं, समझते हैं और यकीन भी करते हैं। लेकिन कहते हैं एक समय ऐसा भी आया जब राजेश खन्ना का घमंड, बदमिजाजी लोगों को नागवार लगने लगी और लोग उनसे कटने लगे। उनके अहंकार और चमचों से घिरे रहने की उनकी आदत ने धीरे धीरे उन्हें सक्सेस से दूर कर दिया, कामयाबी से दूर कर दिया। वो कामयाबी जो उन्हें बहुत कम समय में, बहुत कम उम्र में मिली थी। राजेश खन्ना के इसी एटीट्यूड की वजह से मनमोहन देसाई, शक्ति सामंता, ऋषिकेश मुखर्जी और यश चोपड़ा ने उन्हें छोड़कर अमिताभ बच्चन को लेकर फिल्म बनानी शुरू कर दी। गुलजार साहब ऋषिकेश मुखर्जी की ज्यादातर फिल्मों के गीत लिखा करते थे और ऋषिकेश दा की अधिकतर फिल्मों में लीड रोल में राजेश खन्ना हुआ करते थे। अगर आपको याद है, चाहे वो आनंद हो, चाहे बाद में राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन को लेकर भी उन्होंने फिल्म बनाई, और या उसके अलावा भी जो फिल्में ऋषिकेश मुखर्जी बनाते थे या बनाना चाहते थे, उनकी कोशिश रहती थी कि उसमें राजेश खन्ना उस फिल्म का हिस्सा बने। इसी वजह से राजेश खन्ना और गुलजार में भी अच्छी बॉन्डिंग हो गई थी। इसलिए जब गुलजार ने फिल्म किनारा को डायरेक्ट करने का फैसला किया तो उनके मन में सबसे पहला नाम राजेश खन्ना का ही आया। लेकिन जिस तरह से राजेश खन्ना ने उन्हें ऑफिस में बुलाकर रात एक बजे बिना उनसे बात किए ही उन्हें लौटा दिया, उसके बाद से गुलजार साहब ने उन्हें हमेशा के लिए अपने जहन से निकाल दिया।
अब हुआ यूं कि सक्सेस के नशे में चूर राजेश खन्ना के बंगले आशीर्वाद में उन दिनों हर शाम को कहते हैं खन्ना दरबार लगा करता था और इस दरबार में सुपरस्टारडम के साथ उनकी जिंदगी में आए नए दोस्त और चमचे बैठकर बैठक जमाते थे। शराब की चुस्कियों के साथ राजेश खन्ना की तारीफें शुरू होती थी जो देर रात तक चलती रहती थी और सिर्फ तारीफ होती थी। यहां काका का हर शब्द एक हुक्म होता था और उसे मानना उनके इन चमचों का फर्ज। जी हुजूरी करने वाले यही लोग धीरे धीरे उन्हें हकीकत से किस कदर दूर ले गए, इसका अंदाजा शायद राजेश खन्ना को भी उस समय बिल्कुल नहीं हुआ। वो सिर्फ तारीफ करते थे और हर बेकार चीज की भी तारीफ करते थे। अच्छी चीज की करें तो अच्छी चीज की तो पूरा जमाना करता था, लेकिन वो हर बेकार चीज की भी तारीफ करते थे, जिसका नतीजा कई बार ये भी हुआ कि राजेश खन्ना ने कई ऐसी फिल्में बाद के दिनों में चुन ली जो शायद उन्हें नहीं करनी चाहिए थी। और कहा तो यह भी जाता था कि वो फिल्में भी बाद में उन्हीं चमचों की रायशुमारी लेकर ही चुना करते थे। इस हद तक चमचों का असर राजेश खन्ना पर उस खन्ना दरबार में हो गया था। और जब गुलजार साहब ने किनारा में राजेश खन्ना को लेने की ख्वाहिश के बारे में उन्हें बताया तो काका ने फिल्म की कहानी सुनने के लिए गुलजार साहब को अपने बंगले पर बुला लिया। बंबई के कार्टर रोड पर जो आशीर्वाद बंगला था। गुलजार साहब ठीक सात बजे आशीर्वाद पहुंच गए, लेकिन तब तक राजेश खन्ना का खन्ना दरबार सज चुका था, जिसमें उनके चमचों ने जाम उठाना शुरू किया, बातें शुरू हुई, गप्पें शुरू हुई, तारीफों का सिलसिला शुरू हुआ। अब चूंकि गुलजार साहब शराब नहीं पीते थे, अब बाद के दिनों में पीने लगे हूं मुझे नहीं मालूम, लेकिन उन दिनों शराब नहीं पीते थे, तो उनसे बाहर ही रुकने के लिए कहा गया। अगर शराब पीते तो शायद वो अंदर भी बैठते। खैर, पीने पिलाने का ये दौर रात एक बजे तक यूं ही चलता रहा और गुलजार साहब बाहर बैठे महफिल के खत्म होने का इंतजार करते रहे कि साहब महफिल खत्म हो तो मैं राजेश खन्ना से मिलूं और उन्हें अपनी फिल्म की स्क्रिप्ट सुनाऊं, कहानी सुनाऊं और फिर बात आगे बढ़ाएं। अब महफिल रात एक बजे तक खत्म नहीं हुई और तब भी गुलजार से वो मिले नहीं और उन्हें कहलवा दिया कि वो घर जाए और दूसरे दिन आए, मतलब उन्हें घर जाने के लिए और दूसरे दिन आने के लिए कह दिया गया, संदेशा भिजवाया गया। अब काका के इस एटीट्यूड से गुलजार साहब इतने आहत हुए कि उन्होंने राजेश खन्ना के साथ कभी फिल्म न करने की कसम खा ली। ये सोचिए। और इतना ही नहीं, इस इंसिडेंट के बाद उन्होंने काका की फिल्मों के लिए गाने लिखने भी बंद कर दिए। ये एक तरीके का प्रोटेस्ट कहिए आप, नाराजगी कहिए, और इसका खामियाजा भी राजेश खन्ना को भुगतना पड़ा, चूंकि अब उच्च कोटि का डायरेक्टर, उच्च कोटि का लेखक, गीतकार अगर विरोध स्वरूप ये मना कर दे कि मैं फला एक्टर के लिए अब ना गाने लिखूंगा, ना उसके लिए फिल्में बनाऊंगा, ना उसके लिए स्क्रिप्ट लिखूंगा, तो ये इसे एक झटके के तौर पर ही देखा जाना चाहिए था, लेकिन राजेश खन्ना ने इसे उस तरह से लिया नहीं। और खैर बाद में गुलजार ने फिर जितेंद्र को लेकर फिल्म किनारा बनाई, जो उनके करियर की बेहतरीन फिल्मों में से एक मानी जाती है। और इस तरह राजेश खन्ना ने अपने अहंकार और लापरवाही से गुलजार के रूप में न सिर्फ एक अच्छा दोस्त खो दिया, बल्कि उनकी लिस्ट से एक और बेहतरीन फिल्म मेकर भी माइनस हो गया, ठीक वैसे ही जैसे मनमोहन देसाई, शक्ति सामंता, राज खोसला, यश चोपड़ा। इवन यश चोपड़ा ने भी दाग के बाद फिर राजेश खन्ना के साथ काम नहीं किया, तो एक और वो नाम जुड़ गया उसमें गुलजार साहब का। लेकिन इस किस्से से कुछ साल पहले फिल्म आनंद के लिए घटित एक घटना के लिए गुलजार साहब राजेश खन्ना की तारीफ भी करते हैं। दिग्गज लेखक गीतकार गुलजार ने खुलासा किया कि दिवंगत सुपरस्टार राजेश खन्ना ने सुपरहिट फिल्म आनंद में बहुत मामूली फीस पर काम किया था। बाद के दिनों में एक इंटरव्यू में गुलजार साहब कहते हैं कि राजेश खन्ना ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उन्हें कहानी पसंद आई और आनंद की सफलता के बाद उन्होंने एक बड़ी पार्टी दी थी। ऋषिकेश मुखर्जी निर्देशित ये फिल्म थी। राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन इसकी भूमिका में थे। साल 1971 की ये फिल्म, इसकी पटकथा यानी कि इसके जो स्क्रिप्ट है वो गुलजार साहब ने लिखी थी, पटकथा और संवाद। और ऋषिकेश मुखर्जी के सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा था और शायद यही बात फिल्म खूबसूरत, चुपके चुपके जैसी फिल्मों और बाद के दिनों की फिल्मों में झलकती है। लेकिन इन तमाम सेंस ऑफ ह्यूमर के पीछे गुलजार साहब भी हैं। वो गुलजार साहब जिन्होंने राजेश खन्ना के साथ काम न करने की कसम खाई थी। कल्पना कीजिए, फर्ज कीजिए कि ये सब चीजें न हुई होती, राज खोसला, मनमोहन देसाई, शक्ति सामंता, यश चोपड़ा, गुलजार, अगर ये लोग राजेश खन्ना से खफा न हुए होते तो क्या अमिताभ बच्चन का वो उदय हो पाता? सलीम जावेद भी इस, इस लिस्ट में शामिल हैं। बताइए कमेंट बॉक्स में, हमें आपकी प्रतिक्रियाओं का इंतजार रहेगा। सुनते रहिए the Bollywood radio, सुनता है सारा इंडिया।